तो हेलो और वेलकम दोस्तों स्वागत है आपका आप देखना है प्रोटोन गेमिक यूट्यूब चैनल तो दोस्तों कल जैसे कि हम पता था सीजन 7 जो अपना लॉंच हो गया है और सारे टायर जो बंदे एस में थे कॉंपर में थे सब गिर के हैं आपने प्लैटीनम थरी पे यह जो ते वो प्लैटीनम घ्राइट वाले जो थे वह प्लैटीनम बण में गेता है अब क्या होगा आप जज्टायर करनी पड़ेगी वह तक जाने के लिए इस कॉंक्र में जिन लोगे सब ने होते कि वहां तक का ने के लिए तो यह जाएँन लेगिए अन लोग के लिए ह तब मेरा गेमप्ले बहुत ही बेकार था तो अब में वह मिश्टेक्स करता नहीं हूँ तो भाई थोड़ा सा इंप्रूमेट भी में को अपने गेम में देखने को मिल रहा है तो दोस्तों वीडियो में मिलते हैं और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है तो वाई सीजन 7 जो कि वाई उसे एकदम मेंटेन करके रख पाते हैं तो साथी साथ इस सीजन में भी कॉनकर पुष कर रहा हूं मतलब रैंक पुष कर रहा हूं अब यह सब सारे टिप्स बताऊंगा आपको जो मैं यूस करता हूं अपना गेम खेलते वक्त तो सबसे पहले दोस्तों मैं पुष कर सकते हैं और और यह लेवल मतलब जो भी रैंक आप जाना चाहते हैं इस कॉनकर वह आप इजी ली तरीके से एकदम अचीव कर सकते हैं विस लो में करता है आपको वह दिन में कम से कम पांच गंटे खेलना पटा है और अकेले जाए बाई बंदे लो मेरे टाइब वहां दॉकरDंट पाइब करता है और हमाधो में इससाथ यापके पश्क्याट करना है और वहां और आपकि पास तुछ में कई चाहता है और मतलब अपके पस कोई आपके साथ एक पार्ट. IssADG leadory सब्सक्राइब करें लोग अच्छा डिवाइस के लिए तो आज तो सब्सक्राइब करना है तो दोस्तों आगर आपके पास आपके सारे फ्रेंड खेलते होंगे तो आप लोगे आप उनके साथ खेल सकते हैं और अराम से दूओं में रैंक पुष कर सकते हैं और रही बात सबसे ज्यादा जो हाड होता है रैंक पुष करना वह होता है स्कॉर्ड में यह होता है कि चार बंदे एक तो आपको चाहिए लोग चार दोस्त है वह भी अगर अच्छा खेल करने तो आपके पास एकडम जबर्दा आपको वैसा स्कॉर्ड चाहिए होता है और एक इशारे पर बंदे खत्म ऐसा स्कॉर्ड हो चाहिए तो दूसरी बात हम आगे बढ़ते हैं आपको क्या करना चाहिए अगर आप पुष कर रहें तो आपको होड़को बिल्कूल ही नही हो तो बाई वह बंदे आपकी 100% प्रेटी बना कि आपको लॉब्यूम पहुचा दिए और बाई कर लेना पर यह नहीं कह रहा कि आप लोग एकडम कैंपिंग करनी है एकडम चुप चुप के खेलना है तो बाई चुप चुप के नहीं खेलना है क्योंकि आपने को एक अपने बेंग पुछ कर रहे हैं तो अपने जैसे अगर तरड ही थाड राप है तो थाड एक दो आपने ड्रॉप ले लिया और वहां से अपने जो भी आपको समान चाहिए गोला बारू जो भी चाहिए उसे अपने बैंक बैंक में बढ़ा और फिर यह अपनी गाड़ी अपने पुछिंग करी अपनी रश गेंपले अपना कहला और एकदम धाड़ाद़ बंदे पेले आपने तो सबसे पहले बात तो यह हो गई आपको हॉट ड्रॉप सीधा नहीं करना है डायक्तली नहीं करना है इंडरेक्टली आपको होट्डरॉप करना है तो पहले अपको सेशन्टिया जो आपको चाहिए उसके बाद आपको सब मिलने के बाद मतलब एक दम मतलब 2 गण हो गई जैसे आपको एक गन मिल गई थोड़ी सी एक हेलमेट रश्वर एक दम सब मिल गई ऑर आपको जो गाड़ी उठानी है और पुरे मैप में जो चक्कर लगाने हो बंदों फाइट में घुच जाना है और तीसरी जो में चीज होती है वो भाई रैंक पुछ करते हैं आपके पास जो हता है आपका बाई पेशेंस आपको एकदम पेशेंस तरीका से खेलना है बिल्कुल स्ट्रेस अपने माइंड पर नहीं देना है कि यह नहीं कि जैसे वहां पे अगर आपके पेटी जो बना देगा और आपको जो भाई पचा देगा तो आपको एकदम फोड़ा प्ला पेशेंस रखना है गेम में जैसे मतलब आपको थार्ड पाटी नहीं करने और थार्ड पाटी करने तो थोड़ा से दूर से करो तोड़ा दिमाग लाग खेलो जब वो आपको पैचानना है आप किस चीज में बैस्ट हो तो आपको वही चीज लेनी है अगर आप अक्छी एयार चलते तो आपको एयार हमेशा सलेक्ट करनी है और हर गन पर इस पेशलाइजेशन तो होनी चाहिए कि एसम जी में एयार में और आपने शॉट गंस वगड़ा में त पता होनी चाहिए कि कहां पे आपका स्कूप नहीं निलता हो कौन से स्कूप पे आप जो एकदम मायर तरीके से एकदम अपने उपर कॉन्फिडेंस रहता है कि आप वह कर सकते हो तो मतलब यह तो गन का जो सारी गन्स के आपको पास होना चाहिए और आपको अपनी कोई पर हो गई तो इस नाइपर तो अगर आप अच्छी स्नाइपिंग करें तो इस नाइपर ले सकते हैं अगर आप असल्टर हो तो असल्टर तो भाई दो ए ले लो और कोई भी गन ले लो या कुछ भी लो बस SMG और यह तो आपको ले नहीं और एकदम अपने फाइट में तो मतलब 100% तो मैं नहीं कह सकता है क्योंकि बंदों के गेम पर जो है बाई डिपेंड करता है और आप हमेश्य आप अच्छी तरीके से जो है रैंक पुछ कर सको कि और आपकी माइनस बहुत कम होईगी अगर आप ऐसे दिमाग लाकर खेलोगे और इसी साथ-साथ आप अग अगर आपको आपको बताइए अगर आप इन्हें फालो करोगे तो 100% तो मैंने नहीं कह सकता है कि लोगों के माइंड सेट और गेंपले पर डिपैंड करता है कि वह कैसा खेलते हैं तो अगर आप अगर यह वाली टिप्स मेरी जो फालो करोगे तो अगर तो आप अराम से र अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाइए